Hello students, welcome again back to the channel of Vedant Classes. तो अभी हम देखेंगे chapter number five periodic classification of elements. तो इसमें देखते हैं कि कितना portion Gujarat state education board ने रखा है और कितना पोर्शन नहीं रखा। तो सबसे पहला जो पोर्शन है periodic classification of elements में वो इंट्रोडक्टरी पार्ट जो आपको हर चैप्टर में प्रिपेयर करना है स्टार्टिंग का पोर्शन। फिर आता है topic number 5.1 making order of out of chaos early attempts at the classification of elements. तो ये टॉपिक है वो आपको प्रिपेयर करना है। इसके अंदर जो अर्लियर क्लासिफिकेशन दी है जैसे डोबरेनर्स ट्रायड है और न्यूलैंड्स लॉ है, तो ये दो टॉपिक आपको इसके अंदर है वो प्रिपेयर कर लेने हैं अच्छे से। फिर आता है topic 5.2 Mendeleev's periodic table. So Mendeleev's periodic table काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा, तो इसको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। इसकी लिमिटेशंस है, जो भी इसके कैरेक्टर्स कैरेक्टरिस्टिक्स है, वो सब चीज़ें इसमें। फिर आगे आता है topic 5.2.1 achievements of Mendeleev's periodic table, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ रहेगी, इसको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। फिर उसके अंदर लिमिटेशंस जो मैंने बताया कि ये भी प्रिपेयर करना बहुत ही ज़रूरी रहेगा। फिर आता है मॉडर्न periodic टेबल जिसको हम अभी यूज़ करते हैं। So making order out of chaos the modern periodic table. तो इसके अंदर जो भी सारी डिटेल्स है वो आपको प्रिपेयर करनी है, बट uh, आपको पोजीशन ऑफ elements जो उसकी कैरेक्टरिस्टिक है कि इस टेबल को अरेंज कैसे किया है, ये टॉपिक आपको ध्यान में रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, तो उसको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। और उसके बाद जो ट्रेंड्स है, ट्रेंड से ये चैप्टर रुक जाएगा, ठीक है। तो ट्रेंड से ये ट्रेंड रुक जाएगी और यहाँ पे ये सारे टॉपिक है वैलेंसी, एटॉमिक साइज, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। सो नॉलेज के लिए I will assist you to learn it, but अभी फ़िलहाल बोर्ड ने ये टॉपिक हटा दिया है सब, तो ये कुछ भी आपको नहीं करना। तो यहाँ पे हम ख़त्म करते हैं हमारे इस पोर्शन को चैप्टर फाइव के, कि इसमें से कितना पोर्शन आप लोगों को करना है और कितना पोर्शन आपको नहीं करना। So thank you so much.